Hello students and learners, welcome to TheBrainbox Tutorials. I am your teacher Priyanka and we were doing class 10 maths chapter arithmetic progression. बहुत ही important chapter है। हमने ऑलरेडी इसके तीन वीडियोस कर लिए हैं, तीनों की लिंक तुमको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगी। तो हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और आज हम करने वाले हैं sum of numbers in an A P. तो कभी भी कोई ऐसा सम दिखे तुमको A.P. का जिसमें ऐसा लिखा रहे कि sum of these numbers, sum of three numbers, sum of four numbers in an A.P. are is this, and उसके बाद आगे का सम करने के लिए दिया जाए, तो उसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं, उसके सम्स हम कैसे करते हैं, उसी के बारे में है आज का वीडियो। तो चलो शुरू करते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो sum of numbers in an A.P., तो अगर A.P. में समझ लो कोई तीन टर्म्स दिए हैं और तुमको पता नहीं है कि वो कौन से टर्म है, तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो। देखो फर्स्ट टर्म ए है और कॉमन डिफरेंस अगर तुम डी लो तो पहला टर्म ए है, दूसरा टर्म इसमें डी ऐड करने वाले हम, तो दूसरा टर्म आ जाएगा क्योंकि हर बार में कॉमन डिफरेंस ऐड करते हैं। तीसरा चाहिएगा तो हम ए प्लस टू डी कर देंगे, एक एक बार डी बढ़ते जा रहा है। फिर चौथा चाहिएगा तो हम ए प्लस थ्री डी कर देंगे। तो ऐसे हमको जितने भी टर्म्स चाहिए A.P. के हम आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। हर एक में हम क्या करें, प्लस डी करते जा रहे हैं। और अगर आप बोला जाए कि okay sum of four terms in an A.P., तो तुम चाहो तो इनको भी ऐड कर सकते हो। ये रहे, ये चार टर्म्स हैं A.P. में और मैंने चारों को ऐड कर दिया, तो हमारा आंसर जो है वो कुछ ऐसा आने वाला है, four A plus six D, ठीक है। इस तरीके से हमारा आंसर आ जाएगा और आगे जो भी सम करना हो हम कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि तुम सम्स तुमको कभी भी मिले कि sum sum of four numbers in an A.P. is fifteen, तो तुमने ऐसे करके यहाँ पे लिख दिया ये फिफ्टीन है। सम ऐसे भी हो सकता है, रॉन्ग नहीं होता, पर इसमें थोड़ा टाइम लगता है। और अभी मैं जो पार्ट बताने वाली हूँ फॉर्मूलाज का, वो करने से थोड़ा सा सम ईजी हो जाएगा। तो मैं वो कैसे करते हैं वो पार्ट मैं यहाँ लिखती हूँ और फिर उससे रिलेटेड हम सम्स भी अभी करेंगे। तो देखो पहली चीज़ हमको यहाँ क्या समझनी ज़रूरी है A.P. में, तो समझ लो हमको ऐसे लिखा रहे, देखो थ्री नंबर्स, हम कोई भी तीन नंबर ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल ए बी सी। अगर ये तीन नंबर A.P. में है तो एक कंडीशन जरूर सेटिस्फाई करेंगे, वो क्या कि बी में से अगर हम ए माइनस करें, यानी इन दोनों का common difference will be equal to C और बी का कॉमन डिफरेंस। तो बी माइनस ए जो भी आंसर आता है, सी माइनस बी भी वही आंसर आएगा। इसको हम थोड़ा सा सॉल्व करें तो क्या होगा, बी को इधर ले जाओ तो b plus b two b is equal to A plus C. तो ये एक तरीके से हमको छोटा सा इनका रिलेशन पता चल जाता है कि कोई तीन टर्म्स A.P. में हो तो बीच वाले टर्म का double will be equal to sum of the extreme terms, ठीक है। तो इसको कभी ऐसा कोई सम आए तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलो इसको तो नंबर वन लेते हैं, याद रखने की चीज़ है कि ये पार्ट कैसे होता है। उसके अलावा कभी तुमको दिया जाए okay sum of three numbers in A.P. निकालो, तो इसके लिए एक ईजी तरीका है। थ्री नंबर्स इन A.P. अगर हो तो तुम ये लेना, देखो three numbers in an A P. तो अभी जैसे मैंने बताया तुम A, A plus D, A plus two D वैसे भी ले सकते हो, बट और इजी तरीका क्या है, तुम उन तीन टर्म्स को ऐसे लो, पहला टर्म ए माइनस डी, फिर बीच का ए और फिर ए प्लस डी। ये तीन टर्म्स लोगे तो तुम्हारा सम जब तुम निकालोगे, sum of three numbers in an A P, जब भी सम वाला पार्ट हो तो तुम इन तीन नंबर्स को लोगे तो तुम्हारा सम जो है वो बहुत फटाफट आ जाएगा। तो ए और इसके पहले एक डी माइनस किया और एक डी प्लस किया, तो माइनस और प्लस दोनों चीज़ें, ऐसे तीन टर्म्स इन एन A.P., ठीक है। अभी अगर दे four, uh, numbers in an A P अगर देना हो तुमको, तो फोर नंबर्स या फोर टर्म्स कुछ भी लिखा रहे इन एन A.P.. अगेन जब भी सम वाली बात हो रही हो तो तुम इन चार टर्म्स को लेना, तब क्या लोगे तुम, तुम एक एक ऑल्टरनेट टर्म लो, तो तुम जैसे ए माइनस डी, ये ए छोड़ दो, ए प्लस डी, फिर एक पार्ट छोड़ो तो क्या ए प्लस टू डी छूटा, तो ए प्लस थ्री डी, तो एक प्लस है तो एक माइनस भी रखो, तो इधर भी ए माइनस थ्री डी। तो ये चार टर्म्स तुम लेना तो तुम्हारे लिए सम ईजी हो जाएगा। वैसे ही एक और बता देती हूँ, समझ लो फाइव टर्म्स दिया जाए, फाइव टर्म्स या five numbers in an A P, तो ऑड है तो ये ऑड वाला थ्री वाले को ही हम और आगे बढ़ा देते हैं। तो ए माइनस डी के पहले क्या होगा, ए माइनस टू डी, तो हम यहाँ से चालू करते हैं ए माइनस टू डी, फिर यही तीनों लिख दिया, ए माइनस डी है, ए है, ए प्लस डी है और फिर एक और ए प्लस टू डी। तो जो प्लस वाला पार्ट है वही माइनस वाला भी पार्ट है। तो इस तरीके से three numbers in an A P, four numbers in an A P, five numbers in an A P हम ऐसे लें तो हमारा सम जल्दी होगा। जब भी क्वेश्चन में दिया जाए सम ऑफ थ्री नंबर्स या सम ऑफ फोर नंबर्स, तब ऐसे करना है, ठीक है। और एक ये चीज़ है कि ये A.P. का एक रिलेशन है तीन टर्म्स के बीच में। तो अब देखते हैं ऐसे सम कैसे होते हैं, हम कैसे समझ में आता है हमको कि इनमें से ही कोई चीज़ें यूज़ करनी है। तो आज का वीडियो उसी से रिलेटेड है। तो करते हैं हमारा फर्स्ट सम। देखो फर्स्ट सम में लिखा हुआ है the sum of three numbers in an A P is three and their product is minus thirty five, find the numbers. तो देखो सम में समझ में आ रहा है, लिखा है सम ऑफ थ्री नंबर्स। मैंने यही बोला था जब भी कभी ऐसा लिखा रहे कि तीन नंबर्स A.P. में है और सम ऑफ थ्री नंबर्स ये है, तो सम वाला पार्ट में हम वो वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो तीन नंबर्स A.P. में और क्या लिखा हुआ है, सम इज थ्री। तो हम क्या लें उन सम को, अ, उन नंबर्स को, तो let the three numbers in an A.P. be, अब हम तीन नंबर को कैसे लेंगे, A minus D, A और A plus D, यही तीन लेना है। अब हमारे पास क्या दिया है, पहला सम, तो सम कितना है, तो लिखते हैं सम इज इक्वल टू क्या है, A minus D plus A plus A plus D. ये सम हमको कितना दिया हुआ है, सम इज गिवन थ्री, तो ये हमारे पास थ्री है। इसको देखो कितना सॉल्व कर सकते हैं, तो A minus D plus A plus A plus D is equal to three, minus D plus D cut गया, three A is equal to three आया और ए की वैल्यू ही आ गई हमारे पास में वन। ठीक है, तो ए की वैल्यू हमारे पास वन आ गई। बस यही इजी होता है इन नंबर्स को लेने से कि हमको इधर में ही एक वैल्यू पता चल जाती है। ये पता चल गया ए वन है। ओके, दूसरा दिया था प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट ऑफ these numbers, तो प्रोडक्ट मतलब A minus D into A into A plus D, that is minus thirty five. तो अब इसमें हमको ए पता है वन है, तो हम अभी इसकी वैल्यू डाल देते हैं। थोड़ा सॉल्व करना है तो सॉल्व कर लो भली। देखो A minus D into A plus D is like A plus B A minus B, that is A square minus B square. तो उसको हम थोड़ा कर देते हैं, चलो A square minus D square और उसको इंटू ए करना है, that is equal to minus thirty five. बस अब ज़्यादा और मल्टीप्लिकेशन नहीं करेंगे, वन वैल्यू डाल ही देते हैं। तो ए की वैल्यू वन है, तो one square minus D square into one is equal to minus thirty five. One square is one, तो पूरा मल्टीप्लाई करेंगे ओवरऑल यहाँ पे क्या आने वाला है, one minus D square is equal to minus thirty five, minus D square is equal to minus thirty six. तो हमारी डी की वैल्यू आ गई, that is thirty six का रूट है, सो प्लस माइनस सिक्स। ओके, यानी कि डी प्लस सिक्स भी हो सकता है, डी माइनस सिक्स भी हो सकता है। यहाँ तक तो हम आ गया। तो देखो ए भी पता है वन और डी भी पता है सिक्स है। तो अब इसको हम आगे अब तीनों की वैल्यू निकालते हैं, तो हमको दोनों देखना पड़ेगा, डी प्लस होने से क्या होगा, प्लस सिक्स होने से क्या होगा, माइनस सिक्स होने से क्या होगा। ठीक है, तो हम इसको इधर कर दें, तो हम लिखते हैं if D is equal to plus six, therefore three numbers. अब देखो थ्री नंबर्स क्या हो रहे हैं, ए माइनस डी, तो ए माइनस डी मतलब कि वन है ना, तो वन माइनस सिक्स, पहला आया माइनस फाइव, फिर ए वो तो वन है ही, और A plus D is one plus six, तो ये हमारे पास सेवन आ गया। तो हमारे पास तीन नंबर आ गए, minus five one and seven. ठीक है, minus five one and seven. अब दूसरा डी अगर माइनस सिक्स हो तो, तो if D is equal to minus six, तो ए माइनस डी हमारा आएगा वन माइनस माइनस सिक्स, मतलब वन प्लस सिक्स, तो आया सेवन। ए तो वन ही है, और A plus D will be one minus six, मतलब माइनस फाइव, यानी फिर हमारा नंबर आया सेवन वन और माइनस फाइव। तो नंबर्स टर्म्स तो सेम ही है, बस सीरीज उल्टी भी हो सकती है, ऐसे भी आ सकती है और ऐसे भी आ सकती है। ठीक है, अब चलो देखते हैं अपना सेकंड सम क्या है। तो ना सेकंड सम में लिखा है determine k so that k square plus four k plus eight Two k square plus three k plus six, three k square plus four k plus four are three consecutive terms of an A P. तो ना इस बार हमको के की वैल्यू निकालनी है और इस बार क्या दिया है, थ्री कंजिक्यूटिव टर्म्स। तो इसमें हम यूज़ करेंगे जो मैंने फॉर्मूलाज बताया था उसमें फर्स्ट नंबर, यानी जब तीन numbers A B C A P में हो तो हमारे पास क्या रिलेशन आया था, two b is equal to a plus c वाला रिलेशन, उसको हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं। तो ये तीन टर्म्स जो हैं इसमें हमको के की वैल्यू निकालनी है और एक इंपॉर्टेंट पार्ट दिया हुआ है already that these are the three consecutive terms. तो हम सबसे पहले लिखा, लिखते हैं कि as the terms are three consecutive terms of an A P, therefore क्या था वो, b minus a is equal to c minus b होना चाहिए। ऐसे भी चालू कर सकते हो या फिर इसके बाद मैंने जो बताया था two b is equal to a plus c, तुम यहाँ से भी शुरू कर सकते हो कि ये पार्ट भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे हम two b is equal to a plus c C करते हैं, तो हम लिखेंगे therefore two b, that is ये बीच वाला पार्ट जो है, तो two into two k square plus three k plus six is equal to a plus c, मतलब दिस प्लस दिस, तो k square plus four k plus eight plus three k square plus four k plus four. Okay, और अब हमको के की वैल्यू निकालनी है। सो, चलो मल्टीप्लाई कर देते हैं। के स्क्वायर और थ्री के स्क्वायर था four k square, four k four k eight k और ये twelve. Four k square and four k square here cancels out, तो अभी क्या है six k minus eight k is equal to twelve, twelve भी कट सकता है, तो ये ज़ीरो आ गया। So minus two k is equal to zero, या ओवरऑल हमारा आंसर आया है के इज इक्वल टू ज़ीरो। तो therefore the value of k is zero. ठीक है, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हमने क्या यूज़ किया, that A B C consecutive terms हो तो b minus a is equal to c minus b, उसके थ्रू ही हम यूज़ किए। मैंने थोड़ा और शॉर्ट कर दिया, two b is equal to a plus c, तुम इससे पहले वाले पार्ट से भी चालू कर सकते हो, b minus a is equal to c minus b होता है, मतलब this minus this is equal to this minus this, solve करते फिर भी कर सकते थे, बट ये थोड़ा ईजी हो जाता है, जल्दी हो जाता है सम। नाउ हमारा थर्ड सम है, the sum of three numbers in an A P is 24 and the sum of their squares is 194. Find the numbers. देखो अब हमको सम के थ्रू पता चल जाएगा कि हमको कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है। पहले वाले में था थ्री कंजिक्यूटिव टर्म्स हैं तो हमने b minus a is equal to c minus b लिया। अभी यहाँ सम में लिखा है सम ऑफ थ्री नंबर्स, यानी सम ऑफ थ्री नंबर्स वाला क्या था, ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी, उन तीनों को ही हम यहाँ पे लेंगे। तो sum of three numbers 24 है, तो हम वही लिखते हैं let the three numbers in an A P B, अभी तीन नंबर होते हैं जिनका सम रहता है तो हम क्या लेते हैं, एक ए माइनस डी, एक ए और एक ए प्लस डी। ओके, और अब हमको क्या दिया है, सबसे पहले दिया है सम, यानी कि A minus D plus A plus A plus D. तो ये जो सम है, sum of three numbers in an A P, वो दिया हुआ है हमको ट्वेंटी फोर। ओके, अब हम इससे कितना निकाल सकते हैं, देखो A minus D plus A plus A plus D, three A is equal to twenty four, तो हमको इधर में आ गया A is equal to eight, ये एक पार्ट हुआ। और दूसरा लिखा है sum of their squares, sum of their squares यानी कि ए माइनस डी का होल स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस ए प्लस डी का whole square, that is one ninety four. अब हम इसमें ए की वैल्यू एट जो है वो निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं, तो हम अभी लगा देते हैं इसकी। तो इसका होगा ए माइनस डी, तो यानी कि एट माइनस डी का होल स्क्वायर प्लस एट का square sixty four plus again eight plus D का whole square, this is one ninety four. Okay, इस पार्ट को यहाँ कर लें, थोड़ी जगह मिल जाएगी। सो एट माइनस डी का होल स्क्वायर, देखो ये A minus B whole square का फॉर्मूला मैं लगा रही हूँ, A square plus B square minus two A B. तो एट का स्क्वायर इज सिक्सटी फोर, ये ए स्क्वायर हो गया, प्लस बी का स्क्वायर मतलब डी का square minus two A B मतलब minus two into eight into D minus sixteen D plus sixty four plus A plus B whole square वैसे ही करते हैं, ये रहा ए स्क्वायर प्लस ये रहा बी स्क्वायर प्लस ये रहा two A B is equal to one ninety four. So now see minus sixteen D plus sixteen D cut रहा है और तो कुछ नहीं कट रहा, डी स्क्वायर डी स्क्वायर तो ये टू डी स्क्वायर हो रहा है और sixty four one two three time sixty four है यानी कि one ninety two. Two D square is equal to two आया, so D square is equal to one, यानी कि हमारा डी की वैल्यू जो है वो again plus one minus one कुछ भी आ सकता है, राइट। यानी कि हम प्लस वन भी लेंगे माइनस वन भी लेंगे डी, फिर सॉल्व करेंगे। ओके, ये तीन है। हमको क्या चाहिए थे, हमको लिखा हुआ है यहाँ पे कि फाइंड द नंबर्स, मतलब ये तीन नंबर पता करो। तो अगेन जैसे हमने पहले वाला पार्ट किया था ना, वैसे ही हम ये कर रहे हैं। इसमें भी दो तरीके से सम होगा। तो पहला अगर लिखोगे if D is equal to plus one, तब पहला नंबर ए माइनस डी हुआ। ए क्या था अपना, ए एट था, तो एट माइनस वन मतलब सेवन, ए तो है ही, एट और ए प्लस डी मतलब एट प्लस वन नाइन। तो ये हमारे पास तीन नंबर हो गए सेवन एट नाइन, तो एक सीरीज तो ये हो गई। तो लिख देते हैं therefore A P is equal to seven eight nine. अच्छा, लेकिन अगर डी माइनस वन हुआ तो, तो A minus D is eight minus minus one, मतलब एट प्लस वन नाइन, ए तो था ही एट और A plus D this time will be eight minus one यानी सेवन। तो इस केस में हमारी A.P. क्या होगी, वही है बस सीरीज उसका उल्टा हो गया, मतलब नाइन है फिर एट है फिर सेवन है। तो हमको सीरीज़ बोलता है तब हम ऐसे सोचते हैं, बट अगर नंबर बोल रहा है तो नंबर तो वही है तीन सेवन एट एंड नाइन। नाउ चलते हैं अपने फोर्थ सम की तरफ। नाउ इस सम में लिखा है the sum of the four consecutive numbers in an A P is thirty two. Now see four consecutive numbers हैं तो फोर नंबर्स है तो हमको पता है फोर नंबर्स को हम कैसे लेते हैं, और दूसरा हिंट सम दिया हुआ है सम ऑफ फोर नंबर्स, तो हमको क्लियरली पता है कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है। तो sum of the four consecutive numbers in an A P is thirty two and the ratio of the product of first and last terms to the product of the two middle most terms is seven is to fifteen. Find the numbers. इस पार्ट में भी हम आते हैं, इसको बहुत ईजी चीज़ है, सिर्फ दिखने में बहुत टफ जैसा लग रहा है, तो हम एक एक पार्ट करके करते हैं। सबसे पहले फोर टर्म्स हैं, उनका सम है, सम इज थर्टी टू, तो उसको हम कैसे लिखें, पहले इतने में आते हैं। तो हम लिखेंगे let the four consecutive terms in A P be, अभी हमने फोर टर्म्स का क्या लिया था कि ए माइनस थ्री डी, फिर लो ए माइनस डी, फिर लो ए प्लस डी, फिर लो ए प्लस थ्री डी, ये है। और अब इनका पहला बोल रहा है इनका सम, तो चलो इनका सम कर देते हैं। तो A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D, ठीक है। इनका दिया हुआ है sum of these numbers is thirty two, तो sum of these number is thirty two, तो पहले इसी को सॉल्व करें। तो देखो क्या क्या कट रहा है, minus three D plus three D plus D minus D. तो ऐसे करने का बात यही आसान तरीका, सबसे ईजी ये लगता है कि डी जो है वो पहले ख़त्म हो जाते हैं। One two three four, four A है हमारे पास, इसका मतलब ए की वैल्यू आ गई, ए इज इक्वल टू एट, ठीक है, ये पार्ट आ गया हमारा। अब देखो दूसरा पार्ट बोल रहा है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये रहा फर्स्ट टर्म, ये रहा लास्ट टर्म, इन दोनों का प्रोडक्ट मतलब A minus three D into A plus three D और ये मिडिल टर्म्स जो हैं इन दोनों का प्रोडक्ट यानी कि a minus d into a plus d, इनका रेशियो, तो इनका रेशियो मतलब इस टू का साइन लगाएँ और a minus d into a plus d, right, यही लिखा हुआ है। तो जो लिखा हुआ है वो इतना डिफिकल्ट लग रहा था, बट अभी देख के करो तो कितना ईजी लग रहा है। तो यहाँ पे लिखा था कि रेशियो ऑफ, तो ये रहा ratio of product of first and the last terms and the product of two middle terms, कितना है रेशियो, सेवन इज टू फिफ्टीन, तो is equal to seven is to fifteen दिया है। और हमारे पास में अब ये चार नंबर्स हमको पता करने हैं, तो अब हम इसको ठीक से करते हैं, सॉल्व कर देते हैं। A minus three d into a plus three d is like a plus b into a minus b, that is a square minus b square. तो हम यहाँ पे करेंगे ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर मतलब थ्री डी का square, that is nine d square is to, similarly ये a minus d a plus d is a square minus d square is equal to seven is to fifteen. अब हम क्या करते हैं, हम ए की वैल्यू लिख देते हैं, ए की वैल्यू एट है, एट डाल दो यहाँ, तो एट का square sixty four minus nine d square, और ये इस टू की जगह तुम डिवाइड का साइन यहाँ पे भी दे सकते हो, ए का square again sixty four minus d square is equal to seven by fifteen, and now will cross multiply. तो फिफ्टीन सिक्सटी फोर को मल्टीप्लाई करते हैं, nine sixty minus fifteen into nine one thirty five d square is equal to seven into sixty four four forty eight minus seven d square minus one thirty five d square plus seven d square is equal to four forty eight minus nine sixty minus one twenty eight d square is equal to, ये भी माइनस में आ रहा है, सो माइनस माइनस कट गया, डी स्क्वायर आया five one two upon one twenty eight. क्या वन ट्वेंटी एट की टेबल में ये आता है फाइव वन टू, शायद फोर हज़ार जा रहा है, राइट, वन ट्वेंटी एट फोर हज़ार होता है। तो अभी डी के वैल्यू हमारे पास में अगेन देखो रूट करेंगे फोर का तो इसकी आंसर, इसका आंसर अपना प्लस माइनस टू आ रहा है, यानी डी दो हो सकते हैं, plus two b minus two b. A तो हमारे पास ऑलरेडी आ गया, ए एट है। अब हमको वो चार टर्म्स चाहिए, तो वो चार टर्म्स क्या होंगे तो हम इधर करते हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर दूँ, हाँ, तो अभी हम अगेन वैसे करेंगे कि if d is equal to two, therefore the four terms are, अभी देखो क्या टर्म हुए, पहला है a minus three d, यानी कि एट माइनस थ्री टू या सिक्स टू, फिर आ रहा है ए माइनस डी मतलब कि एट माइनस टू, ये आया अपना सिक्स, फिर ए प्लस डी और A plus three D, A plus D is eight plus two ten, और ये एट प्लस सिक्स आएगा फोर्टीन। तो हमारी जो A.P. बन रहे हो टू सिक्स टेन फोर्टीन है, नंबर तो हमको पता चल गए, बस d is equal to minus two में भी चेक कर लेते हैं सेम नंबर है क्या। तो d is equal to minus two हो तो a minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी क्या होता है, ए मतलब eight minus three into two six, तो प्लस सिक्स हो गया फोर्टीन, तो हाँ एकदम उल्टा ही आएगा इस बार, ये आ रहा है एट प्लस टू, ये टेन आएगा, जस्ट उल्टी सीरीज जा रही है। तो हमारे पास नंबर्स पूछा है, नंबर तो वही है टू सिक्स टेन फोर्टीन बोलो या फोर्टीन टेन सिक्स फोर बोलो। अगर A.P. पूछता है तो हम दोनों A.P. लिख करके देंगे। हमने ख़त्म कर दिया sum of four terms, three terms या five terms in an AP रहे या कंजिक्यूटिव टर्म्स हो तो उसमें हम कैसे फॉर्मूलाज यूज़ करते हैं। तो इन सम्स के देखना तुम्हारे तुम्हारे बुक में भी और बहुत सारे सम्स होंगे, तो इनकी प्रैक्टिस करो जिससे समझ में आ जाए कब कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है। और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिकॉज अब हम करने वाले हैं sum of n terms in an AP, और उस वाले चैप्टर में जो पहले वाले जो भी तुमने किए हैं फॉर्मूलाज वो सब भी यूज़ होंगे और नए फॉर्मूलाज भी होंगे, तो उसको मिस मत करना। तो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलना, जिससे कि मैं जो नया वीडियो बनाऊँ वो तुम्हारे पास में पहुँच जाए। चलो करते रहो प्रैक्टिस इन सम्स का, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।